नमस्कार, Rajya Sabha TV में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं घनश्याम उपाध्याय। इस वक्त की हर खबर को लेकर हाजिर हैं हम। इस बुलेटिन में आपको हम बताएंगे संसद के मानसून सत्र के दौरान 14 सितंबर को राज्यसभा के उपसभापति का चुनाव होगा और इसे लेकर विस्तृत सूचना जारी होगी। साथ ही बताएंगे देश में कोरोना से रिकवरी रेट बढ़कर सतहत्तर दशमलव दो तीन फीसदी हो गया है, जो कि एक अच्छी खबर है। साथ ही साथ आज शिक्षक दिवस है, इस पर भी होगी विस्तार से चर्चा। किस किस को सम्मानित किया गया बताएंगे आपको विस्तार से। शुरुआत करते हैं बुलेटिन की। संसद के मानसून सत्र के दौरान 14 सितंबर को राज्यसभा के उपसभापति का चुनाव होगा और इसे लेकर विस्तृत सूचना जारी होगी। चुनाव की तारीख तय करने संबंधी सूचना राज्यसभा महासचिव देश दीपक वर्मा की ओर से संसदीय समाचार भाग दो में प्रकाशित की गई है। उच्च सदन के गठन से अब तक उपसभापति के 20 चुनाव हो चुके हैं और 13 हस्तियां इस पद पर आसीन रही हैं और इसी क्रम में ये 21वां चुनाव होगा।
मानसून सत्र के पहले ही दिन उच्च सदन में उपसभापति का चुनाव होगा। राज्यसभा सभापति एम वेंकैया नायडू ने उपसभापति पद के निर्वाचन के लिए 14 सितंबर की तारीख तय की है। उपसभापति का पद 9 अप्रैल 2020 के बाद से खाली है। सभापति ने राज्यसभा की प्रक्रिया और कार्य संचालन संबंधी नियम 7 के तहत ये तारीख तय की है। चुनाव की औपचारिक प्रक्रिया 7 सितंबर से शुरू होगी। उपसभापति के लिए पिछला चुनाव 9 अगस्त 2018 को हुआ था और एनडीए उम्मीदवार हरिवंश ने विपक्षी कांग्रेस उम्मीदवार बीके हरिप्रसाद को मात दी थी। सीधे मुकाबले में हरिवंश को 125 और बीके हरिप्रसाद को 105 वोट मिले थे। बीते 9 अप्रैल को जेडीयू सांसद हरिवंश का कार्यकाल समाप्त होने के बाद से ये पद खाली है। इस बीच हरिवंश उच्च सदन के लिए बिहार से फिर से निर्वाचित हो चुके हैं। उन्नीस सौ बावन के बाद उच्च सदन में उपसभापति के पद पर सिर्फ 3 गैर कांग्रेसी दलों के नेता ही काबिज हो सके हैं। उन्नीस सौ उनहत्तर में रिपब्लिकन पार्टी के बीडी खोबरागड़े, उन्नीस सौ बहत्तर और उन्नीस सौ चौहत्तर में संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी के गोदे मुराहरी और 2018 में एनडीए उम्मीदवार के तौर पर जेडीयू के हरिवंश चुने गए। राज्यसभा इतिहास में 20 में से 14 चुनाव आम सहमति से हुए और किसी वोटिंग की नौबत नहीं आई। हालांकि इस बार चुनाव आम सहमति से होगा या फिर शक्ति परीक्षण की नौबत आएगी, इसे लेकर अगले कुछ दिनों में स्थिति स्पष्ट हो जाएगी। राज्यसभा में उपसभापति को सभापति की गैर मौजूदगी में सदन का संचालन करना होता है। संविधान के अनुच्छेद नवासी दो के तहत व्यवस्था है कि राज्यसभा के उपसभापति का पद रिक्त होने के बाद सदस्यों के बीच से ही चुनाव कराया जाए।
इसमें चुनाव आयोग की जगह सभापति की भूमिका सबसे अहम होती है, जो तारीख तय करते हैं। राज्यसभा महासचिव की ओर से इस बारे में सदस्यों को सूचना दी जाती है। ये निर्वाचन प्रस्ताव के तहत होता है, जिसकी स्वीकृति पर उपसभापति चुने जाने की घोषणा सभापति करते हैं। कृति मिश्रा के साथ अरविंद कुमार सिंह, Rajya Sabha TV.
मानसून सत्र के दौरान राज्यसभा के अधिकारियों और कर्मचारियों के लिए कोविड 19 की जांच अनिवार्य करने का फैसला किया गया है। इसे लेकर जारी प्रपत्र के मुताबिक उन अधिकारियों और कर्मचारियों को आरटीपीसीआर टेस्ट कराना अनिवार्य होगा जो सदन से संबंधित ड्यूटी पर रहेंगे। ये टेस्ट 14 सितंबर यानी सोमवार को मानसून सत्र की शुरुआत से बहत्तर घंटे पहले होगा। आपको बता दें, बाकी कर्मचारियों का रैपिड एंटीजन टेस्ट 7 सितंबर से शुरू होगा। 7 सितंबर को रिसर्च और लाइब्रेरी, प्रश्न शाखा, मैसेंजर सर्विस और एसएमटीएस का टेस्ट सुबह साढ़े दस बजे से दोपहर दो बजे तक होना है। आपको बता दें, इसके बीच 8 सितंबर को स्थापना कमेटियों से जुड़े सेक्शन, विभिन्न इकाइयों और प्रेस मीडिया सेक्शन का टेस्ट होगा। 9 सितंबर को संसद सुरक्षा सेवा निदेशक, अपर निदेशक और समकक्ष अधिकारियों का टेस्ट कराया जाएगा। Rajya Sabha TV कर्मचारियों का टेस्ट 10 सितंबर को होगा। 11 सितंबर को सचिव, अपर सचिव और संयुक्त सचिव से लेकर महासचिव कार्यालय और अन्य कार्यालयों के अधिकारियों और कर्मचारियों का टेस्ट होना है। कोविड 19 के मद्देनजर किए जा रहे उपायों के तहत मानसून सत्र के दौरान संसद में पब्लिक गैलरीज में किसी भी आगंतुक का प्रवेश नहीं हो सकेगा। राज्यसभा के दो सौ बावनवें सत्र के दौरान प्रेस गैलरी को छोड़कर लोकसभा और राज्यसभा चैम्बर और गैलरियों में सोशल डिस्टेंसिंग के तहत उच्च सदन के सांसदों को बिठाने की व्यवस्था की जा रही है, इसलिए पब्लिक गैलरी के पास जारी नहीं होंगे। सचिवालय के नोटिस ऑफिस की ओर से इस बार एक परिपत्र जारी कर अधिकारियों को गैलरी के पास का अनुमोदन नहीं करने को कहा गया है। राज्यसभा सचिवालय ने विभिन्न स्कूलों, कॉलेजों और सरकारी संस्थाओं से छात्रों और अधिकारियों के लिए पास जारी करने का अनुरोध नहीं करने को कहा है, क्योंकि गैलरियों की उपलब्धता दो सौ बावनवें सत्र के दौरान नहीं रहेगी। माता-पिता और वरिष्ठ नागरिकों का भरण पोषण और कल्याण संशोधन विधेयक 2019 की पड़ताल कर रही स्थायी समिति को रिपोर्ट देने के लिए और समय दे दिया गया है। इस विधेयक पर रिपोर्ट देने के लिए लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने सामाजिक न्याय और अधिकारिता संबंधी स्थायी समिति को शीतकालीन सत्र 2020 के आखिरी सप्ताह के पहले दिन तक समय विस्तार दे दिया है। समिति के अनुरोध पर इसके लिए 12 सितंबर तक का समय बढ़ाया गया था, लेकिन अभी इसमें काम बाकी है। सांसद रमा देवी की अध्यक्षता वाली समिति की ये विधेयक 23 दिसंबर 2019 को सौंपा गया था, लेकिन समिति का काफी समय बीच में अनुदान मांगों की पड़ताल में लग गया। फिर कोरोना संकट के चलते भी दिक्कतें आई। हालाँकि समिति इस विषय पर अब तक 7 बैठकों में साक्ष्य लेकर काम पूरा कर चुकी है, लेकिन अभी भी कुछ पड़ताल की दरकार बाकी है।
भारत और चीन के बीच लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर चल रहे तनाव के बीच दोनों देशों के रक्षा मंत्रियों की बैठक हुई। बैठक में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चीन के रक्षा मंत्री जनरल वेई फेंघे को साफ कर दिया कि भारत अपनी संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा करने में कोई कसर नहीं छोड़ेगा।
शंघाई सहयोग संगठन की बैठक के बाद रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और चीन के रक्षा मंत्री जनरल फेई फेंगहे ने शुक्रवार को भारत चीन सीमा पर जारी तनाव के साथ साथ भारत चीन संबंधों के बारे में भी चर्चा की। चीन के अनुरोध पर हुई इस बैठक में भारत की तरफ से रक्षा मंत्री के साथ रक्षा सचिव अजय कुमार ने भी हिस्सा लिया। वहीं चीन की तरफ से चीनी रक्षा मंत्री जनरल फेई फेंगहे के साथ दूसरे चीनी अधिकारी भी बैठक में शामिल हुए। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बैठक में भारत का रुख साफ किया। उन्होंने चीन को स्पष्ट शब्दों में कहा कि पूर्वी लद्दाख में तनाव का एकमात्र कारण चीनी सैनिकों का आक्रामक रवैया है। ऐसा चलता रहा तो भारत अपनी संप्रभुता की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जाने को तैयार है। बैठक में राजनाथ सिंह ने कहा कि चीनी सैनिकों की कार्रवाइयों, सीमा पर बड़ी संख्या में एकत्र होना, उनका आक्रामक व्यवहार और यथास्थिति को एक तरफा रूप से बदलने का प्रयास द्विपक्षीय समझौतों का उल्लंघन है। उन्होंने कहा कि किसी को भी संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता की रक्षा को लेकर भारत की इच्छा शक्ति पर जरा भी संदेह नहीं होना चाहिए। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने चीनी पक्ष को सलाह दी कि उसे भारत के साथ मिलकर जल्द से जल्द अपने सैनिकों को टकराव के सभी बिंदुओं से पूरी तरह वापस बुला लेना चाहिए, जिनमें पैंगोंग झील भी शामिल है। रक्षा मंत्री ने कहा कि मौजूदा हालातों का निपटारा जिम्मेदारी से किया जाना चाहिए और किसी को भी कोई ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिससे हालात और जटिल हो जाएं। रक्षा मंत्री ने कहा कि दोनों पक्षों को कूटनीतिक और सैनिक सहयोग के जरिए एलएसी पर पूर्ण शांति बहाली की कोशिश करनी चाहिए और इसके लिए सैनिकों की पूरी वापसी होनी चाहिए। शंघाई सहयोग संगठन के अलावा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने रूस के रक्षा मंत्री के साथ अहम बैठक की थी। ये बैठक एससीओ बैठक से पहले हुई थी। एससीओ की बैठक के बाद रक्षा मंत्री ने उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान और तजाकिस्तान के रक्षा मंत्रियों के साथ भी अलग-अलग बैठकें की। इस अहम बैठकों में रक्षा, सुरक्षा और द्विपक्षीय संबंधों को मजबूत करने पर चर्चा हुई। अखिलेश सुमन, Rajya Sabha TV.
भारत और रूस के संबंधों की जब भी बात होती है तब उसमें ऐसे रिश्ते की बात होती है जो समय की कसौटी पर हमेशा खरा उतरा है। हर स्थिति में एक दूसरे के साथ खड़ा रहा। पिछले कई महीनों से चीन के उकसावे वाली कार्रवाई के बीच भारत और रूस बंगाल की खाड़ी में नौसैनिक अभ्यास कर रहे हैं। भारत और रूस के बीच ग्यारहवीं बार आयोजित हो रहा द्विवर्षीय संयुक्त नौसैनिक अभ्यास इंद्र नेवी बंगाल की खाड़ी में आयोजित किया गया।
दूर दूर तक फैले नीले समुद्र के बीच भारत और रूस की नौसेना कंधे से कंधा मिलाकर अभ्यास कर रही है। ये तस्वीरें दोनों देशों की नौसेनाओं के बीच लंबे समय से चले आ रहे मजबूत रणनीतिक संबंधों की गवाही दे रही है। ये संयुक्त नौसैनिक अभ्यास नई संभावनाओं और भागीदारी के लिहाज से काफी अहम है। यह इस अभ्यास का मकसद दोनों नौसेनाओं के बीच पिछले कई वर्षों में हासिल की गई दक्षता को और मजबूत करना है। साथ ही बहुआयामी समुद्री अभियानों के लिए आपसी समझ को विस्तार देना है। इंद्र नेवी ट्वेंटी संयुक्त नौसैनिक अभ्यास से दोनों नौसेनाओं के बीच आपसी विश्वास और सहयोग को बढ़ाने में मदद मिलेगी। साथ ही दोनों देशों के बीच लंबे समय से चले आ रहे मैत्रीपूर्ण संबंध और मजबूत होंगे। संयुक्त अभ्यास में भारतीय नौसेना का प्रतिनिधित्व निर्देशित मिसाइल विध्वंसक रणविजय, स्वदेशी फ्रिगेट सह्याद्री और फ्लीट टैंकर शक्ति ने किया। रूस की सेना का प्रतिनिधित्व व्लादिवोस्तोक में स्थित प्रशांत क्षेत्र के नौसैनिक बेड़े के विध्वंसक एडमिरल ट्रिब्यूट्स और फ्लीट टैंकर बोरिस बुटोमा ने किया। भारत और रूस के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास की इंद्र अभ्यास श्रृंखला की शुरुआत साल 2003 में हुई थी। इस दौरान भारत के पश्चिमी और पूर्वी दोनों तटों पर मई 2003 में पहले भारत रूस द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास का आयोजन किया गया। साल 2017 में रूस के व्लादिवोस्तोक में पहले संयुक्त सैन्य अभ्यास का आयोजन किया गया। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Bharat और बांग्लादेश के बीच आज दो नए जलमार्गों का इजाफा हुआ है। नए जलमार्ग शुरू करने से त्रिपुरा के सोनामुरा और बांग्लादेश के दाऊदकंदी के बीच पानी के जहाज चलेंगे। आपको बता दें, दोनों देशों के बीच आठ जलमार्ग पहले से काम कर रहे हैं। अब दो जलमार्गों के बढ़ने से पूर्वोत्तर के राज्यों को विशेष फायदा मिलने की उम्मीद है। इससे दोनों देशों के बीच कारोबार को बढ़ावा मिलेगा। आपको बता दें, त्रिपुरा सरकार ने जहाजरानी मंत्रालय की मदद से पहले ही एक अस्थायी बंदरगाह तैयार कर लिया है, जहां सामान की लोडिंग और अनलोडिंग होगी। भारत बांग्लादेश के उत्कृष्ट द्विपक्षीय संबंधों, रेलवे और अंतर्देशीय जलमार्गों में दोनों देशों द्वारा हाल ही में की गई कनेक्टिविटी की पहल से व्यापार की लागत को कम करने में मदद मिलेगी। प्राधिकरण ने इस साल 20 मई को इसकी मंजूरी दी थी। और अब बात करते हैं देश में कोरोना से रिकवरी रेट की, जो बढ़कर सतहत्तर दशमलव दो तीन फीसदी हो गया है। अब तक 31 लाख से ज्यादा लोग इस बीमारी का इलाज कराकर ठीक हो चुके हैं। अब आठ लाख छियालीस हजार सक्रिय मामले हैं। इस समय भारत में मृत्यु दर एक दशमलव सात तीन प्रतिशत है, जो विश्व में सबसे कम है। बीते 24 घंटे में अब तक के सबसे अधिक छियासी हजार से ज्यादा कोरोना के नए मामले आए हैं। इसमें पचास हजार से ज्यादा मामले केवल पांच राज्यों महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु और बिहार में दर्ज किए गए हैं।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले 24 घंटे में देश में रिकॉर्ड छियासी हजार से अधिक नए केस आए हैं और इसके साथ कुल संक्रमितों की संख्या 40 लाख के पार पहुँच गई है। इसमें से 31 लाख से अधिक मरीज ठीक हो चुके हैं। इस बीमारी से मरने वालों की संख्या उनहत्तर हजार के पार हो गई है। शुक्रवार को देश ने दस लाख उनसठ हजार से अधिक कोरोना के टेस्ट किए हैं। अब तक चार करोड़ सतहत्तर लाख से अधिक टेस्ट किए जा चुके हैं। देश में जहाँ एक ओर कोरोना के मामलों में तेजी आई है, वहीं वायरस को मात देकर ठीक होने वाले लोगों की संख्या में भी बढ़ोतरी हुई है। पिछले तीन पखवाड़ों के आंकड़ों को देखें तो 21 जुलाई से 5 अगस्त के बीच प्रतिदिन औसत इक्यावन हजार से अधिक मामले आ रहे थे, जबकि ठीक होने वालों की संख्या 38 लाख से अधिक थी। इसी तरह 6 अगस्त से 20 अगस्त के बीच प्रतिदिन बासठ हजार से अधिक नए मामले आने लगे। वहीं स्वस्थ होने वालों की संख्या बढ़कर औसत पचपन हजार से अधिक हो गई। बीते पंद्रह दिनों में रोज औसतन चौहत्तर हजार से अधिक केस आ रहे हैं, जबकि ठीक होने वालों की संख्या रोजाना तिरसठ हजार से अधिक हो गई है। इस तरह नए मामलों और ठीक होने वालों की दर में बहुत अंतर नहीं आया है। भारत में नए मामलों में तेज वृद्धि का एक कारण व्यापक परीक्षण है, लेकिन बीते दिनों में ग्रोथ रेट और मृत्यु दर में गिरावट और रिकवरी रेट में इजाफा हुआ है। देश में 10 लाख मामले सामने आने के समय औसतन प्रतिदिन करीब 3 लाख टेस्ट हो रहे थे और तीस हजार के करीब संक्रमित मामले आ रहे थे। इस वक्त ग्रोथ रेट तीन दशमलव चार फीसदी था। धीरे धीरे परीक्षण की संख्या बढ़ने के कारण कोरोना के मामले भी तेजी से बढ़े, लेकिन ग्रोथ रेट में लगातार कमी दर्ज की गई है। देश में इस वक्त औसतन रोजाना 10 लाख से अधिक टेस्ट किए जा रहे हैं, वहीं करीब अस्सी हजार नए मामले आ रहे हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय नियमित रूप से उन राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ संपर्क में है जहाँ कोविड के मामलों में अचानक वृद्धि, ज्यादा सक्रिय मामले हैं और कुछ जिलों में उच्च मृत्यु दर है। केंद्र ने आज महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक को कोरोना संक्रमण तोड़ने के लिए कदम उठाने को कहा है, जिससे इन राज्यों में कोरोना से होने वाली मौत की दर को एक फीसदी से कम लाया जाए। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से इन राज्यों को सलाह दी गई है कि वो टेस्टिंग बढ़ाने के साथ ही बेहतर क्लिनिकल मैनेजमेंट सुनिश्चित करें, जिससे इन राज्यों में मृत्यु दर कम हो सके। मरीजों और संक्रमण के विभिन्न स्तरों पर कुशल निगरानी से लोगों की जान को बचाया जा सके। पिछले 24 घंटों में राष्ट्रीय स्तर पर रिपोर्ट हुए सक्रिय मामलों में छियालीस फीसदी महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में हैं, जिसमें अकेले महाराष्ट्र में बाईस फीसदी सक्रिय मामले हैं। इसी तरह देश भर में बीते 24 घंटे में कोरोना से हुई मौत के बावन फीसदी मामले महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक में दर्ज हुए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने तीनों राज्यों के सबसे ज्यादा पीड़ित जिलों में प्रभावी रोकथाम और संपर्क ट्रेसिंग की आवश्यकता पर जोर दिया है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान यानी आईसीएमआर ने कोविड 19 जांच के बारे में अब नई एडवाइजरी जारी की है, जिसमें लोगों के लिए मांग पर जांच की सुविधा देने की बात कही गई है। आईसीएमआर ने विदेशों या राज्य से एक राज्य से दूसरे राज्य की यात्रा करने वाले व्यक्तियों की मांग पर जांच करने की सलाह दी है। इसके तहत बिना किसी पर्चे के लोग ऑन डिमांड टेस्टिंग करा सकते हैं, जिससे देश या राज्यों की सीमा में प्रवेश से पहले नेगेटिव कोविड परीक्षण अनिवार्य बनाया जा सके। आईसीएमआर के परामर्श में कहा गया कि राज्य सरकार मांग की परीक्षण की सुविधा प्रदान करने के तौर तरीकों को सरल बना सकती है। भारत में कोविड 19 के लिए कार्यनीति संबंधी परामर्श में सुझाव दिया गया है कि कोविड निषिद्ध क्षेत्रों में सभी लोगों के रैपिड एंटीजन परीक्षण किए जाने चाहिए, खासतौर से उन शहरों में जहां पर कोरोना वायरस का संक्रमण सबसे ज्यादा फैला हुआ है। आईसीएमआर ने विदेशों या एक राज्य से दूसरे राज्य की यात्रा करने वाले व्यक्तियों की मांग पर जांच करने की सलाह दी है। इसके तहत बिना किसी पर्चे के लोग ऑन डिमांड टेस्टिंग करा सकते हैं, जिससे देश या राज्यों की सीमा में प्रवेश से पहले नेगेटिव कोविड परीक्षण अनिवार्य बनाया जा सके। आईसीएमआर के परामर्श में कहा गया है कि राज्य सरकारें मांग पर परीक्षण की सुविधा प्रदान करने के तौर तरीकों को सरल बना सकती हैं। भारत में कोविड 19 के लिए कार्यनीति संबंधी परामर्श में सुझाव दिया गया है कि कोविड निषिद्ध क्षेत्रों में सभी लोगों के रैपिड एंटीजन परीक्षण किए जाने चाहिए, खासतौर से उन शहरों में जहां पर कोरोना वायरस का संक्रमण सबसे ज्यादा फैला है। Bureau report, Rajya Sabha TV. दुनिया भर में कोरोना वैक्सीन को लेकर जोर शोर से काम चल रहा है। इस बीच रूस की वैक्सीन स्पुतनिक वी को लेकर भी अच्छी खबर सामने आई है। मेडिकल जर्नल लैंसेट ने रूसी वैक्सीन स्पुतनिक के लोगों पर किए गए वैक्सीन के शुरुआती चरण के परीक्षणों के नतीजों को लेकर जानकारी दी है। लैंसेट ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि रूसी वैक्सीन स्पुतनिक के आरंभिक परीक्षणों में शामिल होने वाले रोगियों में कोरोना वायरस से लड़ने वाली एंटीबॉडी बनी है और उनमें कोई गंभीर प्रतिकूल प्रभाव नहीं पाया गया है। 21 दिन के अंदर परीक्षण में शामिल लोगों में एंटीबॉडी और 28 दिन में टी सेल बन गई। रूस ने पिछले महीने ही ये वैक्सीन लॉन्च की थी और इसके सुरक्षित होने का दावा किया था। हालांकि इसको लेकर कई देश संदेह जता रहे थे। रूस के बाद अब अमेरिका और ब्रिटेन भी अपने यहाँ विकसित कोरोना वैक्सीन को आपातकालीन मंजूरी पर विचार कर रहे हैं। भारतीय वैक्सीन की बात करें तो भारत बायोटेक की वैक्सीन कोवैक्सीन के मानव पर परीक्षण के दूसरे चरण की मंजूरी मिल गई है। 380 लोगों पर यह ट्रायल होगा। कोवैक्सीन के पहले चरण के परीक्षण में कोई साइड इफेक्ट सामने नहीं आया है। वहीं दूसरी भारतीय कंपनी जायडस कैडिला की वैक्सीन का भी मानव पर परीक्षण चल रहा है। इसके अलावा ब्रिटेन की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की वैक्सीन कोविशील्ड का भारत में ह्यूमन क्लिनिकल ट्रायल चल रहा है। भारत में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया इस वैक्सीन का ट्रायल कर रही है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
बीते एक दिन में दुनिया भर से तीन लाख से ज्यादा कोरोना के मामले सामने आए हैं और करीब छह हजार लोगों की मौत की खबर भी है। दुनिया भर में कोरोना के दो करोड़ अड़सठ लाख से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं, जिसमें एक करोड़ नवासी लाख से ज्यादा लोग ठीक हो चुके हैं। इस वायरस से आठ लाख उन्यासी हजार से अधिक लोग जान गंवा चुके हैं। दुनिया में अब तक कोरोना के सबसे ज्यादा मामले अमेरिका में आए हैं। यहाँ तिरसठ लाख नवासी हजार से ज्यादा लोग कोरोना की चपेट में आ चुके हैं। इसमें साढ़े पच्चीस लाख से अधिक संक्रमितों का इलाज चल रहा है, जबकि एक लाख बयानवे हजार से ज्यादा की मौत हो चुकी है। दूसरे नंबर पर ब्राजील है, जहां चालीस लाख इक्यानवे हजार से अधिक मामले आ चुके हैं और एक लाख पच्चीस हजार से ज्यादा लोग मारे गए हैं। तीसरे नंबर पर भारत है, जहां चालीस लाख से ज्यादा मामले आ चुके हैं। इसके बाद रूस है, जहां दस लाख से अधिक कोरोना के मामले आए हैं। पेरू में छह लाख छिहत्तर हजार से अधिक कोविड नाइन्टीन के केस आ चुके हैं। यहां साढ़े उनतीस हजार से ज्यादा लोगों की इस वायरस से मौत हो गई है। Bureau report, Rajya Sabha TV. और आज पांच सितंबर है, बात शिक्षक दिवस की। शिक्षक दिवस के मौके पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने देश भर के सैंतालीस शिक्षकों को सम्मानित किया। कोरोना संक्रमण के चलते शिक्षक दिवस के मौके पर पहली बार शिक्षकों को वर्चुअल माध्यम से राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार दिए गए। सैंतालीस शिक्षकों में से दो शिक्षकों को स्पेशल कैटेगरी में चयनित किया गया है। इस मौके पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने पुरस्कार विजेताओं की कड़ी मेहनत, समर्पण और प्रतिबद्धता की सराहना करते हुए देश भर के शिक्षक समुदाय को शुभकामनाएं दी। शिक्षक दिवस पर उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश भर के शिक्षक समुदाय का आभार व्यक्त किया।
राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार वितरण के डिजिटल समारोह में बोलते हुए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा कि शिक्षा व्यवस्था में किए जा रहे बुनियादी बदलावों के केंद्र में शिक्षक ही होने चाहिए। राष्ट्रपति ने नई शिक्षा नीति का जिक्र करते हुए कहा कि नई नीति के जरिए हर स्तर पर शिक्षण के पेशे में सबसे होनहार लोगों का चयन करने के प्रयास करने होंगे। वहीं उन्होंने कोविड 19 के कारण उपजी नई परिस्थितियों में देश भर के शिक्षकों के डिजिटल माध्यम के जरिए विद्यार्थियों से जुड़ने के लिए की गई कड़ी मेहनत की प्रशंसा की।
शिक्षा व्यवस्था में किए जा रहे बुनियादी बदलावों के केंद्र में अवश्य शिक्षक ही होने चाहिए। नई शिक्षा नीति के अनुसार शिक्षकों को सक्षम बनाने के लिए हर संभव कदम उठाए जाने की आवश्यकता है। इस नीति के अनुसार हर स्तर पर शिक्षण के पेशे में सबसे होनहार लोगों का चयन करने के प्रयास करने होंगे। साथ ही शिक्षकों की स्वायत्तता व उनके सम्मानपूर्वक स्थान को सुनिश्चित करने के प्रयास जारी रखने होंगे।
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने भी शिक्षक दिवस की शुभकामनाएँ देते हुए डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को नमन किया। उन्होंने कहा कि उत्कृष्टता की भावना को पुनर्जीवित करने की आवश्यकता है। एम वेंकैया नायडू ने याद दिलाया कि भारत विश्व गुरु के रूप में जाना जाता रहा है और दुनिया भर में कई चीजें सिखाने में देश का बहुत बड़ा योगदान रहा है। उपराष्ट्रपति ने अपने सभी शिक्षकों के प्रति आभार व्यक्त किया, जिन्होंने उनके व्यक्तित्व पर अमिट छाप छोड़ी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि नई शिक्षा नीति के केंद्र में शिक्षकों को ही जगह दी गई है। श्री नायडू ने कहा कि हमें एक समाज के रूप में राष्ट्रीय विकास के लिए शिक्षकों के अपार योगदान को जारी रखना होगा। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने शिक्षक दिवस पर शिक्षकों का आभार व्यक्त किया और डॉक्टर एस राधाकृष्णन को श्रद्धांजलि दी। उन्होंने लिखा, मन को आकार देने और हमारे राष्ट्र के निर्माण में योगदान देने के लिए हम परिश्रमी शिक्षकों के प्रति आभारी हैं। शिक्षक दिवस पर हम अपने शिक्षकों को उनके उल्लेखनीय प्रयासों के लिए आभार व्यक्त करते हैं। हम डॉक्टर एस राधाकृष्णन को उनकी जयंती पर श्रद्धांजलि देते हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 21वीं सदी का क्रांतिकारी सुधार है, ऐसा कहना है केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर का। वो आज वीडियो लिंक के जरिए मुंबई के पार्ले तिलक विद्यालय एसोसिएशन के शिक्षक दिवस को संबोधित कर रहे थे। जावड़ेकर ने कहा कि बाल शिक्षा, जांच आधारित शिक्षा, शिक्षा प्रशिक्षण, मूलभूत और संख्यात्मक साक्षरता नई शिक्षा नीति 2020 के अहम पहलू हैं, जिसमें छात्रों और शिक्षकों दोनों के लिए शिक्षण अनुभव सुखद रहेगा। बाल शिक्षा की अहमियत पर जोर देते हुए उन्होंने विश्वास जताया कि देश में अगले 10 सालों में बच्चों के नामांकन अनुपात में वर्तमान स्तर से दोगुनी वृद्धि होगी।
कि एक शिक्षा नीति आई है, चौंतीस साल के बाद आई है, लेकिन देश की 21वीं सदी के जरूरतों को पूरा करने का ख्याल रखने वाली है। इसमें छात्रों को सक्षम बनाने का मुद्दा है। इसमें तीसरे वर्ष से ही उसको शिक्षा में जाने की बात है और वो शिक्षा पाठ्य किताबें और लिखना नहीं होगा, ये होगा इसी तरह से कि निश्चित रूप से उसका हमें लाभ होगा और छात्र पढ़ाई के लिए मानसिक रूप से सही तरीके से तैयार होगा।
आज 5 सितंबर है और हर साल 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है। ये दिन छात्रों का गुरु के प्रति आभार व्यक्त करने का दिन होता है। भारत के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के जन्मदिन को भारत में शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसी दिन भारतीय संस्कृति के संवाहक, प्रख्यात शिक्षाविद, महान दार्शनिक और भारत रत्न डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के भारतीय संस्कृति और शिक्षा के क्षेत्र में अनोखे योगदान को याद किया जाता है।
हर साल 5 सितंबर को भारत के पहले उपराष्ट्रपति और दूसरे राष्ट्रपति, महान शिक्षाविद और दार्शनिक डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्मदिन शिक्षक दिवस के तौर पर मनाया जाता है। शिक्षा के क्षेत्र में समर्पित डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन ने अपने छात्रों से अपने जन्मदिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाने की इच्छा जताई थी। उनकी इसी इच्छा का सम्मान करते हुए देश में उन्नीस सौ बासठ से हर साल 5 सितंबर को उनके जन्मदिन को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का जन्म 5 सितंबर 1888 को तमिलनाडु के तिरुतनी गाँव में हुआ था। बचपन से ही मेधावी डॉक्टर राधाकृष्णन ने दर्शन शास्त्र में एमए किया और 1916 में मद्रास रेजिडेंसी कॉलेज में दर्शन शास्त्र के सहायक प्राध्यापक नियुक्त हुए। डॉक्टर राधाकृष्णन ने अपने लेखों और भाषणों के माध्यम से विश्व को भारतीय दर्शन शास्त्र से परिचित कराया। अपने जीवन के 40 साल शिक्षक के तौर पर बिताने वाले डॉक्टर राधाकृष्णन भारतीय दर्शन शास्त्र परिषद के अध्यक्ष भी रहे। देश और दुनिया के अनेक विश्वविद्यालयों ने उन्हें अपनी मानद उपाधियों से सम्मानित किया। शिक्षा के क्षेत्र में उनके अभूतपूर्व योगदान के लिए 1931 में ब्रिटिश सरकार ने उन्हें नाइट के सम्मान से नवाजा। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद डॉक्टर राधाकृष्णन संविधान निर्माण सभा के सदस्य बने। उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ बावन तक वे तत्कालीन सोवियत संघ में भारत के राजदूत रहे। साल उन्नीस सौ बावन में वे देश के पहले उपराष्ट्रपति बने और उन्नीस सौ बासठ में उन्हें देश का दूसरा राष्ट्रपति चुना गया। शिक्षा और राजनीति के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए उन्हें उन्नीस सौ चौवन में भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। लंबी बीमारी के बाद 17 अप्रैल 1975 को उनका निधन हो गया। पूरे विश्व को ही एक स्कूल मानने वाले महान शिक्षाविद और दार्शनिक डॉक्टर राधाकृष्णन ने देश विदेश में भारतीय संस्कृति का प्रचार प्रसार किया और जीवन भर शिक्षा के विकास के लिए काम करते रहे। Bureau report, Rajya Sabha TV.
तो इन तमाम खबरों के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए मेरे साथ इतना ही। आप देखते रहिए Rajya Sabha TV.